साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv पे समय चक्र और मैं हूं आपके साथ पंडित आचार्य मनोज कुमार शुक्ला। प्रतिदिन की तरह धर्म पे चर्चा होती है, तो आज धर्म पे मैं नए विषय के साथ आपको बताना चाहता हूं कि सुख और सौभाग्य दिलाते हैं देवगुरु बृहस्पति महाराज। तो आज आप समझ गए होंगे कि बृहस्पति ग्रह के विषय में मैं आपको बताना चाहता हूं। तो कहा जाता है कि बृहस्पति को देवताओं का गुरु होने का गौरव प्राप्त है। विद्या, धन और पुण्य के कारण बृहस्पति कुंडली में कब बली या कमजोर होकर शुभ या अशुभ फल प्रदान करते हैं। ज्योतिष के अनुसार पृथ्वी पर जन्म लेते ही व्यक्ति का संबंध नौ ग्रहों से जुड़ जाता है। इन नौ ग्रहों में धनु और मीन राशि के स्वामी देवगुरु बृहस्पति का बहुत महत्व है। कुंडली में बृहस्पति की शुभता व्यक्ति को न सिर्फ भौतिक क्षेत्र में उन्नति प्रदान करता है, बल्कि आध्यात्मिक क्षेत्र में भी उसे सर्वोच्च स्थान प्रदान करता है। बृहस्पति एक एक राशि पर एक एक वर्ष रहते हैं। वक्री होने पर इनकी गति में अंतर आ जाता है, लेकिन 12 साल बाद इनका रथ चलता हुआ वहीं पर आ जाता है जहां से ये चले होते हैं। ज्योतिष के अनुसार पृथ्वी पर जन्म लेते ही व्यक्ति का संबंध नौ ग्रहों से जुड़ जाता है। इन नवग्रहों में धनु और मीन राशि के स्वामी देवगुरु बृहस्पति का बहुत बड़ा महत्व है। कुंडली में बृहस्पति की शुभता व्यक्ति को न सिर्फ भौतिक क्षेत्र में उन्नति प्रदान करता है, बल्कि आध्यात्मिक क्षेत्र में भी उसे सर्वोच्च स्थान प्रदान करता है। बृहस्पति एक एक राशि पर एक एक वर्ष रहते हैं। वक्री होने पर इनकी गति में अंतर आ जाता है, लेकिन 12 साल बाद इनका रथ चलता हुआ वहीं पर आ जाता है जहां से ये चलते होते हैं। इन जिस किसके साथ इनकी मित्रता है और किसके साथ इनकी शत्रुता है, क्योंकि बृहस्पति पुनर्वसु और विशाखा और पूर्वा भाद्रपद नक्षत्रों के स्वामी हैं। ये अपने स्थान से पांचवें और सातवें और नौवें भाव पर पूर्ण दृष्टि से देखते हुए बृहस्पति कर्क राशि में उच्च का कहलाता है, क्योंकि चंद्र इसका इनका मित्र है। सूर्य व मंगल भी बृहस्पति के मित्र हैं। शनि बृहस्पति से समभाव रखते हैं, पर मकर राशि में बृहस्पति नीच का कहलाता है। बुध भी बृहस्पति का शत्रु है। तब बरसती है बृहस्पति की कृपा जब बुध उनके विपरीत ग्रह में बैठा हो या कुंडली में यदि बृहस्पति केंद्र में हो तो कुल दीपक योग और केसरी योग बनता है। वहीं यदि यह केंद्र स्थानों में स्वग्रही या उच्च का हो तो हंस नामक राजयोग बनता है। बृहस्पति के साथ चंद्रमा हो अथवा बृहस्पति व चंद्रमा परस्पर केंद्रवर्ती होकर एक दूसरे को देख रहे हो तो अत्यंत शुभ और शक्तिशाली गज केसरी योग बनता है। लेकिन यदि कुंडली पूर्ण मांगलिक हो और उसमें क्रूर मंगल को बृहस्पति देख ले तो मंगल दोष नष्ट हो जाता है। तब बृहस्पति देवता अशुभ फल या शुभ फल देने के लिए गुरु यदि जन्म कुंडली में नीच राशि में स्थित हो अथवा खष्टम, अष्टम या द्वादश भावों में स्वामियों के साथ स्थित हो या पाप ग्रहों के साथ संबंध रखता हो तो प्रतिकूल फल प्रदान करता है। इनकी महादशा 16 वर्ष की होती है। बृहस्पति की शुभता पाने का उपाय, यदि जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति कमजोर होकर अशुभ फल प्रदान कर रहे हो तो इनकी शुभता को पाने के लिए व्यक्ति को गुरुवार का व्रत पूरे विधि विधान से करना चाहिए। साथ ही साथ गुरुवार के दिन हल्दी चने की दाल पीले कपड़े में बांधकर किसी ब्राह्मण को दान में देना चाहिए। गुरु की शुभता पाने के लिए केसर का तिलक लगाना चाहिए। यदि आप बृहस्पति की शुभता पाने के लिए कोई रत्न धारण करना चाहते हैं तो आपको पीला पुखराज किसी ज्योतिष से पूछकर शुभ दिन में विधि विधान से अभिमंत्रित करके धारण करना चाहिए। यदि आप महंगा पुखराज ना खरीद सकें तो आप हल्दी या केले की जड़ को पीले कपड़े में अपनी बाजू में बांधकर उसका शुभ फल प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार बृहस्पति को आप अपना उच्च का बना सकते हैं। बृहस्पति आपके हमेशा आपके सहयोग में रहेगा। तो आइए आगे चलते हैं दैनिक पंचांग की तरफ। तो 30/7/2024 श्री संवत दो हजार इक्यासी साके उन्नीस सौ छियालीस दसवीं तिथि शाम छह बज के पच्चीस मिनट तक रहेगी। नक्षत्र कृतिका दिन में एक बज के सात मिनट तक रहेगा। करण की बात करूं तो बिष्ट, तत्पश्चात बवकरण, श्रावण मास सुबह कृष्ण पक्ष वृद्ध योग रात में सात बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। मंगलवार का दिन चंद्रमा वृषभ राशि पे रहेंगे। वर्षा ऋतु अभिजीत मुहूर्त की बात करूं तो 12 बजे पीएम से लेकर के बारह बज के चौवन पीएम तक अभिजित मुहूर्त रहेगा। इस समय आप कोई भी शुभ कार्य अपना कर सकते हैं। राहु काल की यदि बात करूं तो राहु काल तीन बज के पचास मिनट पीएम से लेकर पाँच बज के इकतीस मिनट पीएम तक रहेगा। तो इस समय शुभ कार्य करने से बचना चाहिए। बात करता हूं दिशाशूल की, तो आज उत्तर की तरफ यात्रा करना दिशाशूल माना गया है, तो आज उत्तर की तरफ यात्रा ना करें। आइए आगे बढ़ते हैं राशियों की तरफ। तो सर्वप्रथम मेष राशि। मेष राशि का स्वामी मंगल होता है। आर्थिक समस्याओं का निवारण होगा। परिजनों से किसी गंभीर विषय पर चर्चा कर सकते हैं। पेट में गैस और जलन की शिकायत हो सकती है। आज वरिष्ठ भोजन वरिष्ठ भोजन का सेवन ना करें। धन उधार लेने से बचें। बात करता हूं यहां उपाय की, भगवान शिव का घी से, शहद से अभिषेक करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं वृषभ राशि की तरफ। तो वृषभ राशि का स्वामी शुक्र होता है। कार्य क्षेत्र में कुछ महत्वपूर्ण व ठोस निर्णय लेने पड़ेंगे। वैवाहिक जीवन काफी सुखदायक रहने वाला है। जीवन साथी के साथ आज घूमने जाने की योजना बना सकते हैं। कीमती वस्तुओं की खरीदारी करेंगे। कानूनी मामलों में अनुकूलता होने की संभावना है। तो बात करता हूं उपाय की, शिव सहस्त्र नाम स्तोत्र का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए आगे बढ़ते हैं मिथुन राशि की तरफ। तो मिथुन राशि का स्वामी बुध होता है। आज आपका मन किसी काम में नहीं लगेगा। विदेश में व्यवसाय कर रहे लोगों से आपको लाभ हो सकता है। दूसरों के कार्यभार को अपने ऊपर लादना भी आपके लिए उचित नहीं है। फर्जी और गलत उत्पादों की खरीदारी के कारण परेशान हो सकते हैं। नकारात्मक लोगों की संगत से दूर रहें। बात करता हूं उपाय की, घर से निकलते समय मछलियों को दाने या आटे की गोलियां डालकर यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए आगे बढ़ते हैं कर्क राशि की तरफ। तो कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा होता है। आज आप काफी व्यस्त रहेंगे। सभी कार्य आपके अनुसार होते चले जाएंगे। कमीशन संबंधी कार्यों के लिए दिन अनुकूल है। घर के लोग आपसे काफी प्रसन्न और संतुष्ट रहेंगे। प्रियजनों के साथ घूमने के लिए जा सकते हैं। कारोबार में ग्राहक आपसे काफी प्रसन्न रहेंगे। उपाय की यदि बात करूं तो घर से निकलते समय गाय को हल्दी लगाकर या हल्दी लगाकर रोटी खिलाने से आपका दिन शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं सिंह राशि की तरफ। तो सिंह राशि का स्वामी सूर्य होता है। कार्य क्षेत्र के अतिरिक्त आंतरिक व्यवस्था में कुछ बदलाव करना पड़ सकता है। दिन की शुरुआत अच्छी नहीं रहेगी। किसी पुरानी योजना को क्रियान्वित करना पड़ेगा। नए लक्ष्य को निर्धारित कर सकते हैं। आपका व्यवहार काफी संयमित और लोगों की नज़र में आदर्श रहेगा। अपनी बातों को प्रभावित ढंग से आप रखेंगे तो लोग आपकी बातों पर विश्वास करेंगे और आपकी बातों को ध्यानपूर्वक सुनेंगे। तो बात करता हूं उपाय की। शिवलिंग पर लाल रोली डालकर जल में यदि भगवान शिव को जल अर्पण करें या धतूरा का फल और धतूरा का पुष्प भगवान को चढ़ाएं तो आपका दिन शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं कन्या राशि की तरफ। तो कन्या राशि का स्वामी बुध होता है। आज कुछ समय स्वयं के लिए अवश्य निकालें, क्योंकि वह कार्य करें जो आप वास्तव में सिर्फ अपनी खुशी के लिए करना चाहते हैं। मेहनत का उचित परिणाम न मिलने से मन उदास हो सकता है। परिवार के किसी सदस्य का विवाह तय हो सकता है। परिजनों के साथ बैर या किसी तरह का मनमुटाव आज दूर हो सकता है। तो बात करता हूं यहाँ उपाय की। मंत्र ओम नमः शिवाय की एक माला जाप करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं तुला राशि की तरफ। तो तुला राशि का स्वामी शुक्र होता है। आपका प्रबल आत्मविश्वास और आज के दिन का आसान कामकाज मिलकर आपको आराम के लिए काफी वक्त देंगे। अगर आप अपनी रचनात्मक प्रतिभा को सही तरीके से इस्तेमाल करें तो वह काफी फायदेमंद साबित होगी। प्रभावशाली और महत्वपूर्ण लोगों से परिचय बढ़ाने के लिए सामाजिकता गतिविधियों को अच्छा मौका साबित होने का मौका मिलेगा। मतभेद के चलते व्यक्तिगत संबंधों में दरार पड़ सकती है। दफ्तर में आप काफी तारीफ पाएंगे। आज के दिन अधिकांश में खरीदारी और दूसरी गतिविधियों में आपका दिन व्यर्थ जाएगा। आपके जीवन साथी का कामकाज को लेकर व्यस्तता आपकी उदासी का कारण बन सकता है। तो बात करता हूं उपाय की। जल में सफेद खड़ा चावल डालकर भगवान शिव की शिवलिंग पर यदि जल चढ़ाएं तो आपका दिन शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं वृश्चिक राशि की तरफ। तो वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल होता है। व्यापार में काफी अच्छा धन लाभ हो सकता है। घर में प्रसन्नता व खुशहाली का माहौल रहेगा। महत्वपूर्ण अनुबंध करने के लिए दिन शुभ है। आज आपका मन काफी हर्षित रहेगा। नौकरी में आपका प्रभाव बढ़ेगा। उधार दिया हुआ धन आपको वापस मिल सकता है। व्यापार सुचारू रूप से चलता रहेगा। दाम्पत्य जीवन सुखमय एवं मधुर बना रहेगा। बात करता हूं उपाय की। हनुमान जी की राम नाम का चोला यदि हनुमान जी को चढ़ाकर भगवान को सिंदूर अर्पण करें तो आपका दिन शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं धनुराशि की तरफ। तो धनुराशि का स्वामी गुरु होता है। कार्य क्षेत्र में परेशानियों का अनुभव होगा। जल्दबाजी व भावुकता में कोई निर्णय न लें। कानूनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। युवाओं को प्रतियोगी परीक्षा में शुभ परिणाम मिलेंगे। दूसरे व्यक्तियों के मामले में ज़्यादा हस्तक्षेप करना उचित नहीं है। तो बात करता हूं यहाँ उपाय की। गाय को गुड़ चना हल्दी खिलाकर यदि घर से बाहर निकलें और घर में घी का दीपक जलाकर यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं मकर राशि की तरफ। तो मकर राशि का स्वामी शनि होता है। अपनी जिम्मेदारियों से पीछे ना हटें। प्रोफेशनल लाइफ में सब कुछ सामान्य रहेगा। अपनी बातों को दूसरों पर न थोपें। घर में शुभ प्रसंग हो सकते हैं। लव लाइफ काफ़ी रोमांटिक रहेगी। धार्मिक विचारों का आपके ऊपर काफ़ी प्रभाव रहेगा। तो बात करता हूं उपाय की। शिवलिंग के सामने बैठकर रुद्राष्टकम का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं कुंभ राशि की तरफ। तो कुंभ राशि का स्वामी शनि होता है। वैवाहिक संबंधों में ईगो के कारण रिश्ते में कड़वाहट आ सकती है, जिसे आपको बातचीत के माध्यम से शांतिपूर्वक सुलझा लेना चाहिए। सर्वाइकल और कंधों में दर्द की शिकायत होगी। आय के अनुपात में धन खर्च अधिक हो सकता है। घर के लोगों की सलाह पर विचार अवश्य करें। तो बात करता हूं उपाय की। दूध में मिश्री डालकर शिवलिंग का अभिषेक करें तो आपका दिन शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं मीन राशि की तरफ। तो मीन राशि का स्वामी गुरु होता है। व्यवसाय में अपेक्षा से अधिक धन लाभ होगा। भाई बहनों के साथ रिश्ते मधुर होंगे। किसी आकस्मिक यात्रा की योजना बना सकते हैं। तय कार्य पर समय पूरे कर लेंगे। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई को लेकर काफी गंभीर रहेंगे। जीवन साथी को आज कुछ उपहार दे सकते हैं, इससे आपका मेल मिलाप परस्पर बना रहेगा। तो बात करते हैं उपाय की। श्री विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। तो आज आप लोगों को धर्म के विषय में मैंने बृहस्पति के विषय में बताया और दैनिक पंचांग के विषय में बताया, इसी के साथ दैनिक राशि के विषय में बताया। तो अपनी वाणी को विराम देने के पहले एक बार भगवान का स्मरण हो जाए, फिर मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। नारायण नारायण श्रीमन्नारायण नारायण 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 भजमन नारायण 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 श्रीमन नारायण नारायण नारायण। Prime tv के सभी दर्शकों को पंडित आचार्य मनोज कुमार शुक्ला का हार्दिक नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सर।